हाय फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को winter season के लिए new born baby का dress बनाना बताऊंगी। तो सबसे पहले मैं टॉप पार्ट को बताऊंगी। तो इसके लिए मैंने ये फोर फोल्ड में कपड़ा लिया है। कपड़ा हमारा बिल्कुल सीधा नहीं है, ये थोड़ा सा यूज़ में था तो इसलिए नीचा ऊंचा है। फ़िलहाल मैंने इसको फोर फोल्ड में लिया है और यहाँ मैंने बटन पट्टी के लिए सवा एक इंच कपड़ा एक्स्ट्रा बाहर निकाल दिया है, तो इसलिए मैंने इसको यहाँ से फोल्ड किया है। बाकी पीछे वाला कपड़ा हमारा यहाँ से है, जहाँ से मैंने कपड़े को फोल्ड किया है, तो इसलिए मैंने फोल्ड किया है कि कटिंग करने में दोनों कपड़ा हमारा बिल्कुल सेम साइज़ से रहे। अब सबसे पहले यहाँ से हमें गले के लिए डेढ़ इंच पर निशान लगा लेना है और उसके बाद कंधे के लिए दो इंच पर निशान लगाएंगे। तो ये हो गया गले का और कंधे का निशान। यहाँ से आर्मोल के लिए चार इंच नीचे एक निशान लगाएंगे। तो यहाँ से मैंने इस निशान को लगा दिया है और यहाँ से हमें इसमें गोलाई दे देनी होगी। तो इस तरीके से मैंने गोलाई का निशान लगा दिया है। अब यहाँ से हमें चौड़ाई का निशान लगाना है, जो कि हमें पाँच इंच चौड़ाई लेनी है। तो पाँच से सवा पाँच इंच पर निशान लगाएंगे। यहाँ से मैंने सवा पाँच इंच पे निशान लगा दिया है। अब यहाँ से हम सवा छः इंच पर निशान लगाएंगे, क्योंकि नीचे की साइड हमें थोड़ा सा चौड़ाई एक्स्ट्रा रखनी होगी, क्योंकि हमने ए लाइन शेप में इसकी डिज़ाइनिंग बनाई है। तो अब यहाँ से मैंने निशान को लगा दिया है। अब नीचे से हमें थोड़ा सा गोलाई देना होगा इस तरीके से। अब इस निशान पर हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो ये मैंने कटिंग इसकी कर ली है और नीचे से इसकी कटिंग कर ली है। तो ये इसकी कटिंग कंप्लीट हो गई है। अब हमें इसमें गले की कटिंग करनी होगी और फ्रंट साइड से हमें खुला हुआ बनाना है, तो इसलिए हम यहाँ से दोनों को अलग-अलग कर लेंगे, क्योंकि हम खुला हुआ बनाएंगे तो बीच से हमें कट करना होगा। अब सबसे पहले पीछे के गले के हिसाब से एक इंच की गहराई में गले की कटिंग करेंगे। उसके बाद पीछे की कटिंग करने के बाद पीछे वाले पार्ट को हम हटा देंगे और आगे वाले पार्ट में हम फ्रंट गले की कटिंग करेंगे। तो ये गला अपने हिसाब से भी आप कटिंग कर सकती हैं या नाप करके भी। मैंने इसको अंदाज से कटिंग किया है। फ़िलहाल इसकी लंबाई मैंने रखी है तीन इंच। यहाँ से नाप करके आपको दिखा देती हूँ। देखिए इसकी लंबाई गहराई मैंने तीन इंच रखी है। तो मैंने गले की भी कटिंग कर ली है और हमारा ये पूरा कटिंग हो चुका है। अब हमें स्लीव को कटिंग करना होगा। तो स्लीव के लिए मैंने ये कपड़ा लिया है। कपड़ा हमारा फोर फोल्ड में है और यहाँ से हमें डेढ़ इंच पर निशान लगाना होगा, जो कि हमें स्लीव की गोलाई के लिए यानी कि आर्मोल की गोलाई के लिए यहाँ से हमें निशान लगाना होगा। तो इस तरीके से मैंने निशान लगा दिया है। स्लीव की लंबाई मैंने ली है साढ़े छः इंच, यहाँ की चौड़ाई मैंने ली है साढ़े चार इंच और किनारे की चौड़ाई मेरी चार इंच है। फ़िलहाल मैंने नाप के नहीं दिखाया है, अभी मैं नाप करके दिखा दूँगी। तो ये देखिए मैंने आर्मोल की कटिंग कर ली है। अब यहाँ देखिए मैंने मोहरी की चौड़ाई चार इंच रखी है। पहले से कपड़ा इतना कटा हुआ था तो मैंने वहाँ पे कटिंग नहीं की है। यहाँ की साढ़े चार इंच है। तो ये हमारी स्लीव भी फाइनल हो चुकी है। अब बारी है इसकी सिलाई की। तो सिलाई के लिए सबसे पहले हम फ्रंट पार्ट को लेंगे।
इन दोनों पार्ट को हम अलग अलग करेंगे और सबसे पहले ये पट्टी की सिलाई करेंगे। यहाँ से फोल्ड करके इस पर हमें सिलाई लगा लेना है। दोनों पट्टियों की सेम तरीके से हम फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। इस तरीके से हम सिलाई लगा लेंगे इस पर। और यहाँ पे हमें लेस लगानी है तो लेस को हम यहाँ पर लगाएँगे या फिर कंधे के पास से वो बाद में हम डिसाइड करेंगे। फ़िलहाल पट्टी की हम सिलाई करेंगे और इसको हम अब साइड में रखेंगे। अब हम स्लीव को लेंगे तो दोनों स्लीव को हम अलग अलग कर लेंगे। दोनों स्लीव को मैंने अलग अलग कर लिया है। इसमें हम पाइपिंग लगाएँगे तो उसके लिए मैंने उरेब कपड़े से पाइपिंग कटिंग की है। तो इसको हम एक सिलाई से इस पर ज्वाइंट करेंगे, दूसरी साइड से हम फोल्ड करके पाइपिंग की शेप में सिलाई लगा लेंगे। दोनों स्लीव को सेम तरीके से हम सिलाई लगा लेंगे। फ़िलहाल हम स्लीव को साइड में रखेंगे और फिर हम बैक पार्ट को, फ्रंट पार्ट को दोनों को लेंगे और बैक पार्ट को हम इस तरीके से खोल के रखेंगे और फ्रंट पार्ट को सारी सिलाई करने के बाद यहाँ से हम कंधे को ज्वाइंट कर लेंगे और स्लीव को भी बना लेंगे। तो देखिए मैंने इसकी सारी सिलाइयाँ कर ली हैं, पट्टी की सिलाई कर ली है, दोनों पट्टियों की सिलाई मैंने कर ली है, लेस को मैंने लगा लिया है यहाँ कंधे से और कंधे को भी मैंने इसमें ज्वाइंट कर दिया है। ये सारी चीज़ें मैंने कंप्लीट कर ली हैं। उसके बाद आप देख सकती हैं इसमें बटन लगाना होगा जो कि बाद में लगाएंगे। और मैंने स्लीव की भी सिलाई कर ली है। इस तरीके से मैंने इसमें पाइपिंग लगा ली है। दोनों स्लीव हमारी रेडी हो चुकी हैं। अब हमें क्या करना है, फिर से हमें इसको लेना है और इसमें हमें स्लीव को ज्वाइंट करना होगा। तो दोनों के आर्मोल को एक साथ मिलाते हुए यहाँ से हम सिलाई लगाएंगे और स्लीव को हम इसके साथ अटैच कर देंगे। दोनों स्लीव को हम सेम तरीके से सिलाई करके इसमें फिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम गले में पाइपिंग लगा लेंगे, जिस तरीके से मैंने स्लीव में पाइपिंग लगाई है ठीक उसी तरीके से। तो देखिए मैंने दोनों स्लीव को ज्वाइंट कर दिया है, गले में पाइपिंग लगा ली है। अब इतना काम करने के बाद हमें क्या करना है कि इसको हम यहाँ से इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इसको अच्छी से सेट कर लेंगे। उसके बाद साइड से हमें बंद कर देना है दोनों साइड से। ये बंद करने के बाद फिर नीचे की साइड आप चाहें तो एक सिलाई से फोल्ड कर सकती हैं कपड़े को, लेकिन मुझे यहाँ पर पाइपिंग लगाना है तो यहाँ पर भी हम पाइपिंग लगा लेंगे। उसी तरीके से पाइपिंग लगाएंगे जिस तरीके से मैंने हर जगह की पाइपिंग लगाई है स्लीव की, गले की। तो देखिए इसकी साइड की सिलाई कर ली है, नीचे मैंने पाइपिंग लगा ली है। सारी सिलाइयाँ इसकी कंप्लीट हैं, बस बटन लगाना बाकी है और इसमें प्रेस करना बाकी है। तो वो चीज़ें हम बाद में करेंगे, इसको हम साइड में रखेंगे। पहले चलते हैं पैजामी बनाने के लिए। तो पैजामी बनाने के लिए ये मैंने कपड़ा लिया है। कपड़ा हमारा टू पीस में है और कपड़ा हमारा थोड़ा सा इधर उधर से कटा हुआ है क्योंकि हमारा ये कपड़ा बिल्कुल बराबर नहीं था। लंबाई इसकी है चौदह इंच। इस लंबाई में हमें नेफे को फोल्ड करना है और नीचे की साइड भी फोल्ड करना है, तो ये हमारी लंबाई थोड़ा सा कम होगी। अब यहाँ से चौड़ाई देख सकती हैं कि चौड़ाई मैंने ग्यारह इंच ली है। चौड़ाई इसकी थोड़ा सा मैंने कम ली है क्योंकि इसमें हमें म्यानी लगाना होगा इसलिए। अब इस तरीके से कपड़े को मैंने फोर फोल्ड में फिर से कर दिया है और यहाँ से एक इंच नेफे का और सात इंच हमारा आसन रहेगा, तो टोटल मैंने आठ इंच पर यहाँ पर निशान लगा दिया है।
ये मैंने आठ इंच पर निशान इसलिए लगाया है क्योंकि बेबी को हमेशा डायपर पहनाना होता है तो ये आसन तंग होता है तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, इसलिए मैंने थोड़ा नीचे म्यानी लगाने के लिए निशान लगाया है। अब यहाँ से चार इंच हमें सिलाई करना है तो थोड़ा सा मैंने एक्स्ट्रा लिया है सिलाई के लिए तो साढ़े चार इंच पर निशान लगा करके यहाँ से मैंने इसकी कटिंग कर दी है। अब क्या करना है कि यहाँ से हमें दोनों पार्ट को अलग अलग कर लेना है। यहाँ से मैंने दोनों को अलग कटिंग कर दिया है। ये हमारी पैजामे की बहुत ही सिंपल सी कटिंग हो चुकी है। अब हमें म्यानी कटिंग करनी होगी तो म्यानी के लिए मैंने चार इंच की लंबाई का कपड़ा लिया है। इसको इस तरीके से मैंने ट्रायंगल शेप में फोल्ड कर लिया है और यहाँ से मैंने इस तरीके से म्यानी कट कर दी है। दोनों म्यानी को हम अलग अलग कर लेंगे। यहाँ से हमारी म्यानी कटिंग हो चुकी है। थोड़ा सा दोनों कॉर्नर को कट करके सेट कर लेंगे। अब इसकी भी सिलाई हमें शुरू करनी है तो सबसे पहले सिलाई करने के लिए दोनों पैर के कपड़े को हम अलग अलग खोल के रख लेंगे इस तरीके से। और अब इसमें हमें म्यानी को ज्वाइंट करना होगा। देखिए कपड़ा हमारा थोड़ा सा नीचा ऊँचा है, वो हम सिलाई में एडजस्ट कर लेंगे। फ़िलहाल म्यानी की सिलाई करेंगे तो हम एक म्यानी को हम लेंगे और यहाँ से हम रख के ये जो मैंने नोक कटिंग की है यहाँ से हम इसकी सिलाई करेंगे। दूसरी म्यानी को हम दूसरे पार्ट में ज्वाइंट करेंगे, लेकिन इस साइड नहीं, इस साइड हम ज्वाइंट करेंगे। यहाँ पर रखेंगे, दोनों म्यानी को हम सिलाई कर लेंगे। तो देखिए मैंने दोनों म्यानी की सिलाई कर ली है। अब इसको हम इस तरीके से खोल के रख लेंगे। फिर हम इस कपड़े को इसके ऊपर इस तरीके से पलट देंगे तो हमारी दोनों म्यानी दोनों साइड आ जाएगी। फिर हम इसको इस तरीके से हम सिलाई कर लेंगे और यहाँ से इसे इस, इसके साथ सिलाई कर लेंगे। ये सिलाई करने के बाद फिर नीचे की साइड हमें फोल्ड करना था, लेकिन फिर फिर बाद में मैंने इसको बदल दिया है, चेंज कर दिया इरादे को, तो इसको मैंने एक एक इंच छोटा कर दिया है और यहाँ पर हम पाइपिंग को लगाएंगे। देखिए मैंने म्यानी की सिलाई कर ली, नीचे मैंने पाइपिंग लगा ली है। ये सारा काम मैंने कंप्लीट कर लिया है। अब नेफे की सिलाई करनी है और यहाँ से हमें नीचे की साइड बंद करनी है, तो नीचे सिलाई लगा करके बंद कर लेंगे और ऊपर नेफे की सिलाई लगाएंगे। आप चाहें तो डायरेक्ट नेफे की सिलाई लगा करके बाद में इलास्टिक डाल सकती हैं, लेकिन मुझे इलास्टिक की सिलाई एक ही साथ करना ठीक लगता है। तो ये मैंने गोल वाली इलास्टिक ली है। मैं बेबी के लिए हमेशा यही इलास्टिक यूज़ करती हूँ, बहुत ही कंफर्टेबल रहती है। बेबी की कमर में कोई भी रेशेज़ वगैरह नहीं आते। इसकी लंबाई मैंने चौदह इंच ली है। इसको यहाँ से हम इसको बांध लेंगे एक साथ और इसको हम एक गोल सी पीस बना लेंगे, जो कि हमें सिलाई करने के समय बहुत ही आसानी हो जाती है। तो इस तरीके से देखिए मैंने इसको बांध लिया है और इसको गोल पीस बना के इस तरीके से हमें रख लेना है और नेफे के अंदर इसको फोल्ड करते समय इसको अंदर डाल के पूरी गोलाई में सिलाई लगा लेना है। तो ये देखिए बेबी पैजामी भी बन के तैयार है पूरी तरीके से। कहीं से भी बेबी के पहनाने में ये कहीं से भी टाइट नहीं होगा और कहीं से लूज़ भी नहीं होगा, क्योंकि डायपर के साथ हमेशा कंफर्टेबल पैजामा पहनाया जाता है। तो इस तरीके से हमने इसका बेबी सेट को बना करके तैयार कर लिया है। दोनों ही मैंने बना करके रेडी कर लिया, इसमें बटन भी लगा लिया है। तो उम्मीद है कि यह वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।